सो हेलो गाइस, कैसे हो आप? I hope सभी अच्छे होंगे और पढ़ाई भी बढ़िया तरीके से आप सभी की चलती होगी। दोस्तों, आज की स्पेशल वीडियो में हम विश्व के महासागर से बनने वाले सारे important Questions को कवर करेंगे, ठीक है। और ये सारे Questions आपके आने वाले एग्ज़ाम के लिए भी काफ़ी बेस्ट साबित होंगे। और इस वीडियो में मैंने उन Questions को भी कवर किया है जो कि अभी तक पूछे जा चुके हैं। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। इस वीडियो का पहला क्वेश्चन है हमारा, विश्व का सबसे बड़ा महासागर है। तो विश्व का जो सबसे बड़ा महासागर माना जाता है वो कौन सा माना जाता है? आपको पता होगा, प्रशांत महासागर। तो याद रखिएगा इसे, प्रशांत महासागर इसका सही आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर टू, सबसे बड़ा छोटा सॉरी सबसे छोटा महासागर कौन सा है? आपसे पूछा है सबसे छोटा महासागर कौन सा है। तो सबसे छोटा होता है आर्कटिक महासागर और सबसे बड़ा प्रशांत महासागर। तो दोनों को याद रखिएगा, पूछे जाते हैं एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, निम्नलिखित में से किस महासागर को छिपता हुआ महासागर कहा जाता है? तो छिपता हुआ महासागर जो बोला जाता है ये बोला जाता है सबसे छोटे महासागर को, जो कौन सा है? आर्कटिक महासागर। तो छिपता हुआ महासागर कहलाता है आर्कटिक महासागर। क्वेश्चन नंबर फोर है, निम्नलिखित में से किस महासागर की प्रमुख विशेषता प्रवाल भित्ति है? तो कौन सा ऐसा महासागर है जिसकी विशेषता प्रवाल भित्ति है? तो प्रशांत महासागर यहाँ पर राइट आंसर होगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल की ओर। क्वेश्चन नंबर फाइव है हमारा, विश्व के चार सबसे बड़े महासागरों में कौन शामिल नहीं है? तो आपको बताना है कि चार सबसे बड़े जो महासागर है उसमें कौन सा महासागर नहीं आता है। तो भूमध्य सागर यहाँ पर इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा, जो कि चार बड़े महासागरों में शामिल नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेरियाना ट्रेंच किस महासागर में स्थित सबसे गहरा ट्रेंच माना जाता है? तो काफ़ी फेमस है मेरियाना ट्रेंच, जो कि सबसे बड़ा माना जाता है और गहरा भी माना जाता है। तो ये किस महासागर में आता है? तो ये प्रशांत महासागर में आता है। और दोस्तों ये एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है, इसको इग्नोर मत कीजिएगा, आईएमपी क्वेश्चन है ये, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन है, क्षेत्रफल के अनुसार महासागरों का सही अवरोही क्रम बताना है आपको। तो घटता क्रम बताना है।
तो देखते हैं सबसे बड़ा अगर मैं महासागर की बात करूं तो प्रशांत महासागर, फिर अटलांटिक, फिर आएगा हिंद महासागर और फिर आर्कटिक महासागर, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए जो दिया है ये यहाँ पर सही अवरोही क्रम हो जाएगा, सही घटते क्रम हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर एट, महासागरों की सर्वाधिक गहराई मीटर में है, तो आपको मीटर में बताना है सर्वाधिक गहराई कितनी होगी महासागर की। तो ये होगी ग्यारह हज़ार तैंतीस मीटर, ग्यारह हज़ार तैंतीस मीटर यहाँ पर सही आंसर होगा। नेक्स्ट सवाल है, महासागरों की औसत गहराई कितनी होगी? तो महासागर की औसत जो गहराई है वो होगी अड़तीस सौ मीटर। कितनी होगी? अड़तीस सौ मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का सर्वाधिक चौड़ा महाद्वीपीय मग्न तट किस महासागर में स्थित है? तो सबसे ज़्यादा जो चौड़ा महासागरीय तट है वो स्थित है दोस्तों आर्कटिक महासागर में, आर्कटिक महासागर में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आ रहा तो एक लाइक ज़रूर करना, ठीक है, और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करना ताकि ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियो आपको हमेशा की तरह मिलती रहे। तो फिलहाल बढ़ते हैं आगे। निम्नलिखित में से कौन सा महासागर उत्तर अमेरिका महाद्वीप को स्पर्श नहीं करता है? तो हिंद महासागर ऐसा महासागर है जो अमेरिका महाद्वीप को स्पर्श नहीं करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा महासागर उत्तर दिशा में एशिया महाद्वीप द्वारा अवरोधित है? तो कौन सा महासागर होगा? तो हिंद महासागर इसका सही आंसर होगा, option number D. Next question thirteen number question है, निम्नलिखित में से कौन सा महासागर एक और एशिया को और दूसरी ओर उत्तर अमेरिका महाद्वीप को स्पर्श करता है? तो प्रशांत महासागर इसका सही आंसर होगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर अमेरिका महाद्वीप के पश्चिम में कौन सा महासागर स्थित है? तो उत्तर अमेरिका महाद्वीप के पश्चिम में जो महासागर स्थित है वो स्थित है Prasant mahasagar, Prasant mahasagar. Next question fifteen number question है, अग्निवलय की उपस्थिति किस महासागर में पाई जाती है? तो अग्निवलय की जो उपस्थिति है ये पाई जाती है प्रशांत महासागर में। किसमें? प्रशांत महासागर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अटलांटिक महासागर का सबसे गहरा भाग है? तो अटलांटिक महासागर का सबसे गहरा भाग जो है वो है Puerto Rico trench, Puerto Rico trench यहाँ पर सही आंसर होगा। Next question seventeen number question है, वर्तमान भू भूमध्य सागर को किस प्राचीन महासागर का अवशेष माना जाता है?
तो किस प्राचीन महासागर का अवशेष माना जाता है, पूछा जाता है ये क्वेश्चन। तो टेथिस महासागर इसका सही आंसर होगा, टेथिस महासागर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से सबसे कम गहरा महासागर कौन सा है? तो निम्नलिखित में से सबसे कम गहरा जो महासागर होगा वो होगा आर्कटिक महासागर। कौन सा? आर्कटिक महासागर। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। The great ocean trade मार्ग किस महासागर से होकर गुजरता है? तो द ग्रेट ocean ट्रेड मार्ग जो गुजरता है ये गुजरता है उत्तरी अटलांटिक महासागर से होकर। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही आंसर है। नेक्स्ट देखते हैं, बरमूडा त्रिभुज किस महासागर में अवस्थित है? तो बरमूडा जो त्रिभुज है ये स्थित हो जाएगा उत्तरी अटलांटिक महासागर में। किसमें? उत्तरी अटलांटिक महासागर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समुद्र पृथ्वी की सतह का लगभग कि, कितना परसेंट घेरे हुए है? जो समुद्र है वो घेरे हुए है सत्तर परसेंट, सत्तर परसेंट इसका सही आंसर है। Next question twenty two number question है, कौन सा महा कौन से सागर या महासागर महासागरीय मरुभूमि के रूप में अभिहित किया जाता है? तो सारगेसो सागर किया जाता है दोस्तों, इसे भी याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सारगेसो सागर अवस्थित है। तो देख सकते हो रेलवे के एग्जाम में भी ये पूछा जाता है। तो सारगेसो सागर जो स्थित है ये स्थित है उत्तरी अटलांटिक महासागर में, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, तस्मान सागर किसके मध्य अवस्थित है? तो तस्मान सागर जो अवस्थित है ये स्थित है ऑस्ट्रेलिया एवं न्यूजीलैंड के बीच, ऑस्ट्रेलिया एवं न्यूजीलैंड के मध्य। 25 नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्नलिखित में से किस सागर की सीमाएं तीन महाद्वीपों को स्पर्श करती है? तो किस सागर की सीमाएं तीन महाद्वीपों को स्पर्श करती है? तो ये करती है भूमध्य सागर को, भूमध्य सागर को स्पर्श करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित सागरों में से किसके चारों ओर समुद्री धाराएं प्रवाहित होती है? तो समुद्री धाराएं जो प्रवाहित होती है ये सारगेसो सागर के चारों ओर प्रवाहित होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काला सागर किस देश के दक्षिण में स्थित है? तो काला सागर जो स्थित है ये रूस देश के दक्षिण में स्थित है, इसे भी याद रखिएगा। 28 नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा देश काला सागर को स्पर्श नहीं करता है? तो कौन सा ऐसा देश है जो काला सागर को स्पर्श नहीं करता है? तो कजाकिस्तान यहाँ पर सही आंसर होगा, जो कि काला सागर को स्पर्श नहीं करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा देश भूमध्य सागर को स्पर्श नहीं करता है?
तो कौन सा देश भूमध्य सागर को स्पर्श नहीं करता? तो याद रखिएगा जॉर्डन देश। जॉर्डन देश यहाँ पर सही आंसर है। जो सागर अन्य से भिन्न है वह कहलाता है। तो ऐसा क्वेश्चन है, जो सागर अन्य से भिन्न है वह कौन सा सागर है? तो वह सागर होगा कैस्पियन सागर, और ये भी एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। Next question thirty one number question है, निम्नलिखित में से कौन सा सागर स्थलबद्ध है? तो कौन सा सागर स्थलबद्ध कहलाता है? अरल सागर। अरल सागर याद रखिएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। थर्टी टू नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से तीन सागरों पर तट रेखा वाला एकमात्र पश्चिम यूरोपीय देश है। तो तीन सागरों तीन सागरों पर तट रेखा वाला एकमात्र पश्चिमी यूरोपीय देश जो होगा वो होगा स्पेन। स्पेन यहाँ पर सही आंसर है। नेक्स्ट सवाल, सारगेसो समुद्र किस महासागर में स्थित है? तो सारगेसो जो समुद्र है ये स्थित है अटलांटिक महासागर में। कहाँ पर? अटलांटिक महासागर। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित सागरों में से कौन सा समुद्र में तटरेखा नहीं है? तो कौन सा समुद्र में तटरेखा नहीं है? तो सारगेसो सागर याद रखिएगा, Sargasso Sagar. Next question thirty five number question है, तुर्की के उत्तर में है। तो तुर्की के उत्तर में है काला सागर। क्या है? काला सागर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा सागर है। तो विश्व में क्षेत्रफल की दृष्टि से जो सबसे बड़ा सागर माना जाता है वो माना जाता है दक्षिणी चीन सागर। दक्षिणी चीन सागर। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन, विश्व में सबसे बड़ी खाड़ी है। तो विश्व में सबसे बड़ी खाड़ी मानी जाती है मेक्सिको की खाड़ी। किसकी? मेक्सिको की खाड़ी। नेक्स्ट सवाल है, यूरोपियन तुर्की को एशियाई तुर्की से पृथक करने वाला सागर है। तो कौन सा सागर होगा? मारा मारमारा सागर। मारमारा सागर, ठीक है। Next question thirty nine number question देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी सामुद्रिक नहर उत्तरी सागर और बाल्टिक सागर को जोड़ती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा ये भी आपकी एग्जाम के लिए। तो उत्तरी सागर और बाल्टिक सागर को जोड़ता है कील नहर, ठीक है, कील नहर जोड़ती है उत्तरी सागर को बाल्टिक सागर से। नेक्स्ट सवाल है, विश्व में किस खाड़ी की तटरेखा सर्वाधिक लंबी है? तो किसकी तटरेखा सर्वाधिक लंबी मानी जाती है? तो हडसन की खाड़ी की। हडसन की खाड़ी यहाँ पर सही आंसर है। Next question forty one number question है, सारगेसो समुद्र की विशेषता है। तो सारगेसो समुद्र की जो विशेषता होगी वो क्या होगी? विशिष्ट समुद्री वनस्पति।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सारगेसो क्या है? तो सारगेसो जो है यहाँ पर हो जाएगा समुद्री घास, और ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, पूछा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं, सबसे लवणीय सागर है? तो सबसे लवणीय सागर माना जाता है मृत सागर। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जाने वाला क्वेश्चन है। नेक्स्ट सवाल की ओर बढ़ते हैं, फोर्टी फोर नंबर क्वेश्चन है, जॉर्डन और इजराइल के मध्य कौन सा सागर है? तो जॉर्डन और इजराइल के जो मध्य सागर उपस्थित है वो है मृत सागर, मृत सागर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस अफ्रीकी देश की सीमा भूमध्य सागर से नहीं मिलती है? तो किसकी सीमा भूमध्य सागर से नहीं मिलती है? तो चाड इसका सही आंसर होगा option number B. Next question, Celebes Sagar जहाँ है वह है? तो सेलिबिज सागर जहाँ पर है वो क्या होगा? तो वो होगा आर्कटिक महासागर, याद रखिएगा इसे भी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, फोर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन है, ग्रेट बैरियर रीफ कहाँ पर स्थित है? सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला क्वेश्चन, ठीक है। अगर इस टॉपिक से क्वेश्चन आता है तो ये क्वेश्चन सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है। तो ग्रेट बैरियर जो रीफ स्थित है प्रशांत महासागर में स्थित है दोस्तों, तो याद रखिएगा, पूछे जाने वाला क्वेश्चन है। नेक्स्ट सवाल, वृहत पृष्ठीय क्षेत्रफल वाला महासागर है? तो वृहत पृष्ठीय क्षेत्रफल वाला जो महासागर होगा वो होगा प्रशांत महासागर। कौन सा? प्रशांत महासागर। नेक्स्ट सवाल है, सुंडा ट्रेंच कहाँ स्थित है? तो सुंडा ट्रेंच जो स्थित है वो है हिंद महासागर में। हिंद महासागर इसका सही आंसर होगा। तो दोस्तों उम्मीद है सभी क्वेश्चन आपको अच्छे लगे होंगे, और वीडियो पसंद आया तो फिर से कहना चाहूँगा आपको कि एक लाइक करना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करना, ताकि ऐसे ही आपको टॉपिक वाइज हमेशा की तरह वीडियो मिलती रहे, ठीक है। और मैं बता दूं कि मैंने जियोग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स, साइंस सभी को मैंने टॉपिक वाइज ऑब्जेक्टिव के रूप में कवर किया है। अगर उन वीडियोस को देखना चाहते हो तो प्लेलिस्ट में जाकर जरूर देखिएगा, आपको डिस्क्रिप्शन में सारे लिंक मिल जाएंगे, वहाँ से जाकर जरूर देखिएगा ताकि आपकी हेल्प हो सके। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ, जब तक के लिए जय हिंद, ऑल the best.